बिस्मिल्ला रिह्मान रुरहीम असलाम रिकूम स्टुडेंट्स आज मैं आपको MDT 101 के इंपॉर्टन कोस्टम पता हूंगा जो मैं पास ग्रूप में इंफ्रमेशन चेहर हो रही है इसके अंदर सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला कोशन आपके पास डैप्रीसियेशन का रहे हैं को सकते हैं के हुसा जाया रहे हैं फिर फैनल अकांट आपके पास आ रही हैं सब्सकolf paid बारे में और के बारे में बहुत जबारे में आ रहे हैं फिर उसके लावा आपके पास topics वही दुबारा repeated है कि cash inflow दुबारा क्या होता है हर इसके बार चुछ इंपर्मेशन आ रही है वह यही पुछी जा रही है बार-बार कि depreciation क्या होता है straight line method क्या होता है आपके पास accumulated depreciation क्या है balance sheet क्या है trial balance क्या है आपके पास फिर उसके बाद questions दूसरे देखें वो कह रहे है identify करें आप cash inflow को cash outflow को और from the given in the table आपके पास एक table दिया जाता है इस table की बाद से आपने cash को inflow करना होता है और आपने cash को क्या करना है आप रिकोगनाइस करेंगे किस तरह करना है फिर उसके बाद दूसरा है आपके पास calculate cost of good manufactured manufacturing आपने calculate आपने cost of inventory करना है फिर separate करना है आपने credit को और debit को ये भी बहुत जाद है पूचा जा रहा है कि income statement क्या होती है debit होती है या credit होती है इसके लावा आपके पास profit और loss होता है वो क्या होता है credit होता है या debit होता है फिर एक account का furniture आया वाला कि इसका error आप बताएं कि error को किस तरह हम find out कर सकते हैं फिर उसके लावा revelation of assets क्या होते है जिससे mostly mcqs आपके पा है फिर इसके बाद cost of good sold के बारे में mcqs बहुत ज्यादा repeated हो आवा है cost of good manufactured के बारे में mcqs repeated है rectification error क्या होता है इसके बारे में mcqs आपके पास आया है और इस error को हम लोग किस तरह find करते हैं कितनी टाइप से errors की वो दो टाइप से आपके पास फिर profit distribution statement क्या होती है फिर basis concept of debit और credit क्या है आप इसे किस तरह simplify कर सकते हैं किस तरह आप errors को find कर सकते हैं फिर average method good क्या आपके पास और इसको आप किस तरह से identify कर सकते हैं अपनी प्रोग्राम के अंदर अपनी cash inflow cash outflow के अंदर अपनी accounting period के अंदर तो यह वह वह वाले questions है जो कि आपके पास बार बार repeated हैं थैंक यू सो मच और इस तरह की वीडियो मैं अपने चैनल पर upload करता रहता हूं इस तरह की वीडियो मजीद हसल करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू सो मच और best of luck for the papers अलाह आफिस